हेलो फ्रेंड्स, खाने की बिना कोई भी इंसान जीने के बारे में सोची नहीं सकता, इसके बिना प्रूत्वी से जिवों का अस्तित्व ही खत्म हो जाएगा, समय के साथ साथ सभी चीजे बदलती है, उसी तरीके से हमारे खान पान में भी बदलाव आया है, आज की समय में हम हमारी निर्भरता प्रोसेज्ट फूड पर बढ़ती जा रही है, वेसे वेसे फूड टेकनलोजी के शेत्र में करियर की कई सारी ओप्शन्स निकल के आ रहे हैं, और आज भारत में प्रोसेज्ट फूड की कई सारी मल्टिनाशनल कमपनीज आ गई है, इसके वज़े से मैं आप सभी को फूल डीटेस में बताने वाला हूँ कि फूड टेकनलोजिस्ट कैसे बने, फूड टेकनलोजिस्ट का काम क्या होता है, फूड टेकनलोजिस्ट बनने के लिए क्या एलिजबिलेटी क्राइटेरिया होता है, फूड टेकनलोजिस्ट बनने के लिए कौन-कौ उसे पोस्ट पर जौब हासिल कर सकते हो वहाँ पर आपको परमंद कितरे रुपीस की सालेरी मिलीगी इन सारे टॉपिक पर आज के इस वीडिये के अंदर मैं आपको डीटेल में जानकारी देने वाला हूँ तो चलो इस वीडिये की शुरुवात करते हैं और फूड टेखनोल प्रोसेस फूड एक ऐसा फूड होता है जिससे पहले सी ही बना कर एक बंद डब्बे में या फिर बोटेल में जमा करके रख दिया जाता है तो दोस्तो उस फूड को हम लोग प्रोसेस फूड कह सकते हैं जैसे कि चिप्स के पैकेट आम का अचार, मिठाई, दही, इसके एक चीजे जो एक बंद डब्बे में कई सारे महीनों तक रखी जा सकती है उसे हम लोग प्रोसेस फूड कह सकते हैं इससे इंडस्ट्री का बहुती बड़ा फाइदा होता है क्योंकि प्रोसेस फूड के टेकनलोजी के वज़े से वो प्रोड़क्ट कमपनी ने अगर आज बना है और उसे बंद डब्बे में केमिकल्स मिला कर रख दिया जाए तो वो प्रोड़क्ट एक साल तक खराब नहीं होगा एसे में कमपनी का बहुत बड़ा फाइदा होता है कि उनकी जो भी फूड से वो खराब नहीं होते और इंडिया में लोग प्रोसेस फूड खाना बहु दिखने के लिए तरह तरह के रंग और आर्टिफिशियल टेस्ट का इस्तमाल किया जाता है और इसके अंदर कई ज्यादा मातरा में नमक, फैट्स और चीने डाली जाती है ताकि ये प्रोड़क्ट एक साल तक खराब नहीं हो खेर इसे ही प्रोसेस फूड कहते हैं अभी द प्रोसेस का काम यही होता है कि उसे फैक्टरी के अंदर बने हुए फूड की कॉलिटी उसका स्वाद उसका रंग रूप चेक करना होता है और जिस भी प्रोसेस से कमपनी वो प्रोसेस फूड बना रही है उस प्रोसेस पर धान रखना और फूड की कॉलिटी इंक्रीज करन ये सारे काम दोस्तों food technologies के होते हैं एक food processing company food technologies पे पूरी तरीके से निरबर होती है एक food technologies की जरूरत पूरी दुनिया में है क्योंकि हर देश में कई सरी company process food का सामन तयार कर रही है बविश्य में खाद्य पधार्ति की कोई भी कमी न हो इसलिए हर देश food technology पर research कर रहा है जिसमे quality और test के साथ साथ पोशक तत्व पर भी काम किया जा रहा है भारत में एक food technologies की सबसे ज़्यादा जरूरत है क्योंकि इंडिया की population इतनी ज़्यादा है इसके वज़े से इंडिया में process food सबसे ज़्यादा बिखता है इसलिए इंडिया में ही एक food technologies की बहुत सारी demand है तो आई यह अभी हम लोग यह जान लेते हैं कि एक food technologies बनने के लिए क्या eligibility criteria है यानि कौन कौन सा student food technologies बन सकता है तो दोस्तों एक food technologies बनने के लिए आपको अपनी 12 science की stream से pass out करनी है आप अपनी science की stream PCB, PCM, PCMB किसी भी subject के साथ pass out कर सकते हो और एक अच्छा food technologies बनने के लिए आपकी chemistry मे पकड अच्छी होने चाहिए और अगर आपको BT in food technology का course करना है तो उसके लिए आपको JEEE की entrance exam देना compulsory है कई सारे colleges without entrance exam भी admission दे देते हैं अभी दोस्तों हम लोग यह जान लेते हैं कि market में food technologies बनने के लिए कौन कौन से courses available है तो दोस्तों food technologies बनने के लिए market में तरह तरह की courses available है जैसे कि अगर आपने अपने 12 science की stream से complete की है और आपने JEEE की entrance exam दी है तो दोस्तों आप BT in food technology का course कर सकते हो अगर आप JEEE की entrance exam नहीं दे सकते तो दोस्तों आप B.H.C. in food technology का course कर सकते हो और दोस्तों अगर आपने अपना graduation complete किया है उसके बाद अगर आपका मन एक food technologies बनन का कर रहा है तो दोस्तों आप PG diploma in food technology का course कर सकते हो अगर बात करे duration की तो दोस्तों BT in food technology का course 4 years का होता है B.H.C. in food technology का course 3 years का होता है and PG diploma का course 2 years का होता है BT in food technology के अंदर आपको full deep में knowledge दी जाती है इसमें थेरी कम और practical जादा होता है वही B.H.C. in food technology के अंदर थेरी जादा होती है और practical कम होता है लेकिन B.H.C. में आपको एक normal and average knowledge दी जाती है वही PG diploma के अंदर आपको deep में knowledge दी जाती है अगर बात करें fees की तो दोस्तो B.Tech की fees लगबग 80,000 रुपई से लेके 1,00,000 रुपीज तक की fees per year की होती है वही B.H.C. in food technology के पूरे 3 साल की fees 1,00,000 रुपीज से लेके 1,40,000 रुपीज तक की होती है वही PG diploma in food technology की fees 80,000 रुपीज तक की होती है अलग-अलग college की अलग- rich fees है इसमें से कोई भी course complete कर लेने के बाद आप एक food technologies बन जाओगे अगर बात करें job post की तो दोस्तो एक food technologies किसी भी food manufacturing company की अंदर quality manager, production manager, product manager, senior manager, general manager, food researcher, scientist, chef, nutrition and dietitian etc. जैसे post पर job हासिल कर सकते हो और ये सारे job आप food processing companies के अंदर retail companies के अंदर, agro foods manufacturing companies के अंदर या फिर किसी government या फिर private प्रयोक शाला के अंदर भी काम कर सकते हो यहाँ पर आपको foods पर research करनी होती है और उन्हें खाने लायक बनाना होता है इस field में एक food technologies को as a fresher 18,000 रुपे से लेके 20,000 रुपीज की salary दी जाती है और every year आपकी salary increase होती है जैसे जैसे आपको experience आता है वेसे वेसे आपकी salary भी बढ़ती जाती है इसके आलावा आप खुद का भी food technology से related business open कर सकते हो और अच्छा पैसा कमा सकते हो तो उम्मिद करता हूँ दोस्तो आज का वीडियो आपके काम आ गया होगा इस वीडियो को share करके लोगों की मदद करो आपका प्यार देने के लिए और एसी वीडियोस हर रोज देखने के ल इनको धन्यवाद